हाय फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखते हैं। The short and long hands of a clock are 4 centimetre and 6 centimetre long respectively. Find the sum of the distance travelled by their tips in 2 days. ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि एक क्लॉक में शॉर्ट हैंड है और दूसरा लॉन्ग हैंड है। ठीक है, एक आवर, आवर हैंड है, दूसरा मिनट हैंड है। ठीक है, तो कह रहा है ये दोनों मिलके जो है 2 दिन में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे। चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो, मान लेते हैं कि हमारा ये क्या है, क्लॉक है। ठीक है, क्लॉक है और यह सेंटर है। तो सबसे पहले आवर हैंड, शॉर्ट हैंड जो होता है वही हमारा आवर हैंड है। ठीक है, ये घंटा वाला सुई है। ठीक है, और इसी में हम क्या कर ले, मिनट वाला सुई भी ड्रॉ कर देता हूं। ठीक है, तो देखो ये हमारा मिनट वाला सुई है। तो कह रहा है ये दोनों मिलके जो आवर हैंड है और मिनट हैंड है, ये दोनों मिलके दो, दो दिन में कितने डिस्टेंस ट्रैवल करेंगे। तो सबसे पहले हम फाइंड आउट कर लेते हैं कि दोनों जो है वह जो होता है दो दिन में कितना कम, वह दो दिन में कितना रोटेशन कंप्लीट करते हैं, कितना बार रोटेशन अपना कंप्लीट करते हैं। ठीक है, तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम लोग आवर हैंड के लिए देखते हैं। आवर हैंड, ठीक है, देखो आवर हैंड जो होता है वो 12 घंटे में 12 आवर्स में अपना 1 कंप्लीट रोटेशन करता है, 1 कंप्लीट रोटेशन करता है। मतलब जो है कहने का मतलब कंप्लीट रोटेशन करने का मतलब है कि जो आवर हैंड है ये यहां से स्टार्ट हुआ, फिर आके यहां पे आके अपना एंड हो गया इसका, मतलब जहां शुरू हुआ था फिर वहां पे पहुंच गया, मतलब 1 कंप्लीट रोटेशन हो गया। तो 1 कंप्लीट रोटेशन जो है वह किसके इक्वल हो जाएगा, आपका सर्कल के सरकमफ्रेंस के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल, ठीक है, ऑल्सो ये इक्वल होगा distance covered by, distance covered by hour hand in 1 rotation, मतलब 1 रोटेशन में ये उतना डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगा। ठीक है, तो देखो, तो सबसे पहले हम फाइंड आउट कर लेते हैं जो आवर हैंड जो है वह 2 दिन में कितना रोटेशन कंप्लीट करता है। ठीक है, तो अब बताओ 2 डेज जो होता है, ये 2 डेज जो है कितने आवर्स के इक्वल होगा। तो आप जानते हो 1 डेज होता है वह 20, आपका, आपका 24 आवर्स के इक्वल होता है। तो 2 डेज कितने के इक्वल हो जाएगा, 48 आवर्स के। ठीक है, तो 48 आवर्स के यह इक्वल हो जाएगा। 2 days equal to 48 hours हो जाएगा।
तो यहाँ देखो, तो 12 घंटे में, 12 घंटे में जो आवर हैंड है वह वन कंप्लीट रोटेशन करता है, वन कंप्लीट रोटेशन करता है। शॉर्टकट लिख दिया कि 12 आवर्स में वह वन कंप्लीट रोटेशन कंप्लीट करता है। तो वन आवर में, वन आवर में कितना कंप्लीट रोटेशन करेगा, that means one by twelve. तो बताओ 48 आवर्स में कितना कंप्लीट करेगा। देखो 12 आवर्स में वह वन कंप्लीट रोटेशन कंप्लीट करता है, वन कंप्लीट रोटेशन कंप्लीट करता है, तो वन आवर में कितना, वन बाई ट्वेल्व। तो एक के लिए दिया और ज्यादा के लिए पूछे क्या करोगे, सिंपली मल्टीप्लाई करोगे। तो आपसे कितना का 48 आवर्स के लिए, तो 48 आवर्स के लिए that means one by twelve into forty eight. तो 12 से 48, बारह चौका अड़तालीस, that means 4 complete rotation. तो मतलब जो आवर हैंड जो है वह, वह दो दिन में 4 बार कंप्लीट रोटेशन करेगा। 4 बार जो होता है ऐसे ऐसे जो होता है, यह स्टार्ट यहाँ से हुआ, फिर यहाँ पे चला गया, फिर यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे चला गया, फिर यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ से चला गया, ऐसे ऐसे आपको 4 बार वह पूरी तरह से अपना कंप्लीट रोटेशन कर लेगा। और हम जानते हैं कि वन कंप्लीट रोटेशन जो इक्वल होता है सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, और वह भी ऑल्सो इक्वल होता है कि जो होता है एक अपना जो होता है वन सरकमफ्रेंस, मतलब वन कंप्लीट रोटेशन में जितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है वह इक्वल होता है सरकमफ्रेंस ऑफ द सर्कल के, होता है ना। तो देखो, तो यहाँ सबसे पहले हम निकाल देते हैं सरकमफ्रेंस ऑफ द सर्कल। तो circumference, circumference of a circle, circumference of circle क्या उसका फॉर्मूला था, टू पाई आर. तो 2 हो गया, पाई हो गया, आर। अब देखो आवर हैंड्स की जो लेंथ दिया है, लेंथ यहाँ पर लिख दे रहा हूं, लेंथ ऑफ आवर हैंड कितना दिया है, वह दिया आपका कितना दिया है, फोर, फोर सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर, ठीक है। तो 4 ये centimetre that means 4, that means कितना हो गया, एट पाई, एट पाई सेंटीमीटर। मतलब जो है सर्कल का सरकमफ्रेंस हो गया 8 पाई, मतलब जो है ये इक्वल 8 पाई जो है इक्वल हो गया कि वन कंप्लीट रोटेशन में जो आवर हैंड जो है वह 8 पाई डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, ठीक है। तो देखो यहां समझो, वन कंप्लीट, वन कंप्लीट रोटेशन में, वन कंप्लीट रोटेशन में वह 8 पाई डिस्टेंस ट्रेवल करता है। यहां पे लिख रहा हूं डिस्टेंस ट्रेवल करता है, ठीक है, डिस्टेंस ट्रेवल करता है, ठीक है, 8 पाई सेंटीमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करता है वन कंप्लीट रोटेशन में। तो आवर हैंड जो होता है दो में कितना कंप्लीट रोटेशन कर रहा है, 4, तो फोर कंप्लीट रोटेशन कितना में करेगा, तो वन के लिए ज्यादा और फोर के लिए पूछ रहा है तो क्या करो, simply multiply that eight pi into four कितना हो गया, थर्टी टू पाई। मतलब जो है, जो हमारा आवर हैंड है वह दो दिन में थर्टी टू पाई डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। ये तो हमारा क्या निकल गया, आवर हैंड के लिए। अब ऐसे ही जो होता है हम मिनट हैंड के लिए भी फाइंड आउट करेंगे। तो चलो इसको भी सॉल्व करते हैं। तो यहां देखो, तो बताओ मिनट हैंड जो होता है, मिनट हैंड जो है वह वन कंप्लीट रोटेशन कितने मिनट में कंप्लीट करता है। तो वो सबसे पहले हम चलते हैं मिनट हैंड के लिए, ठीक है। देखो मिनट हैंड, तो जो मिनट हैंड जो होता है वह 60 मिनट में अपना एक कंप्लीट रोटेशन करता है। देखो अभी जानते हो ये मिनट वाला जो सुई होता है वह यहां से शुरू होगा और यहां से आते आते कितना मिनट में अपना एक कंप्लीट यहां पे चलाता है, कितने मिनट में, 60 मिनट में आता है। वही जो आवर हैंड जो होता है ये 12 आवर में जाता है, वही मिनट हैंड जो होता है वह 60 मिनट में जाता है, जाता है कि नहीं जाता है, तो वही बात है। तो मिनट हैंड जो होता है वह 60 मिनट में, 60 मिनट में वन कंप्लीट, वन कंप्लीट रोटेशन करता है, ठीक है। मतलब अपना वन रोटेशन कंप्लीट कर लेता है कितना में, 60 मिनट में करता है ना। और ये जो होता है वन कंप्लीट जो रोटेशन जो इक्वल होता है सर्कल के सरकमफ्रेंस के इक्वल होता है, और अल्सो इक्वल होता है distance travelled by minute hand in one complete rotation, मतलब वन कंप्लीट रोटेशन में वह उतना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, ठीक है। तो देखो, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि टू डेज में कितने मिनट होते हैं, टू डेज में कितने मिनट होते हैं। तो देखो टू डेज जो होता है इक्वल होता है कितने आवर को, ये जो आपका होता है 48 आवर्स को, 48 आवर्स के इक्वल होता है। और 48 आप भी जानते हो आवर्स को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, 60 से मल्टीप्लाई, दैट मीन्स जो है 48 इंटू सिक्सटी मिनट, ठीक है। 48 इंटू सिक्सटी मतलब जो होता है टू डेज में होता है आपका 48 इंटू सिक्सटी मिनट होता है, ठीक है। तो देखो 60 मिनट में अपना, अपना जो मिनट हैंड जो होता है वह 60 मिनट में वन कंप्लीट रोटेशन कंप्लीट करता है, मतलब एक रोटेशन, एक रोटेशन कंप्लीट कर लेता कितने मिनट में, 60 मिनट में। तो बताओ एक मिनट में कितना रोटेशन कंप्लीट करेगा, that means one by sixty complete rotation करेगा, ठीक है। तो बताओ अगर वह एक मिनट में one by sixty complete rotation करता है तो 48 इंटू सिक्सटी मिनट में कितना करेगा, दैट मीन्स वन के लिए दिया और ज्यादा के लिए पूछा सिंपली क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे। दैट मीन्स 48 इंटू सिक्सटी मिनट में वह कितना कंप्लीट रोटेशन करेगा, तो one by sixty into forty eight into sixty, that means जो है 60 से 60 क्या हो गया, कैंसिल हो गया, आपका आ गया 48 कंप्लीट रोटेशन आ गया। मतलब जो कहने का मतलब है जो हमारा जो मिनट हैंड है वह दो दिन में, दो दिन में 48 कंप्लीट रोटेशन करेगा। 48 मतलब वह 48 बार वह क्या कर चक्कर काटेगा, 48 बार। तो आप हम लोग जानते हैं कि वन कंप्लीट रोटेशन जो इक्वल होता है किसके, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल और distance travel by minute hand in one complete rotation, ठीक है। तो देखो अब हमें क्या निकालना है, सबसे पहले सरकमफ्रेंस निकाल देते हैं सर्कल का। तो circum circumference of a circle, circumference of circle कितना इक्वल होगा आपका टू पाई आर, तो टू हो गया पाई आर, और ऑलरेडी आपको दिया है मिनट हैंड का लेंथ जो दिया है सिक्स मीटर, that mean six से इसे मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्स से, सिक्स से तो कितना होगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व पाई, मतलब जो है जो मिनट हैंड जो है वह वन कंप्लीट रोटेशन करेगा, one complete rotation, one complete rotation में इतना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, ठीक है, इतना डिस्टेंस जो होता है ट्रेवल करेगा, इतना सेंटीमीटर। यहां पर लिख रहा हूं आपको one complete, one complete rotation जो है, वन कंप्लीट रोटेशन करा कितना, वह वन कंप्लीट रोटेशन में वह आपका ट्वेल्व पाई डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, इतना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, ठीक है। मतलब जो है एक बार जो मिनट हैंड है अपना रोटेशन कंप्लीट कर लिया तो ट्वेल्व पाई डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया। तो ऐसे ही उसको कितना बार रोटेट, रोटेट करना है, 48 बार। तो एक बार में इतना, तो 48 अगर कंप्लीट रोटेशन करता है कितना, that means twelve, twelve into जो होता है twelve into pi, twelve into pi into forty eight हो गया, ठीक है, twelve into pi into forty eight. तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो आपका ट्वेल्व इंटू फोर्टी एट, तो आपका आ गया फाइव सेवेंटी सिक्स पाई, मतलब इतना कंप्लीट रोटेशन करेगा। तो अब क्या करते हैं, अब देखो मिनट आपका आवर हैंड है और मिनट हैंड है, दोनों के दोनों जो है दो, दो दिन में अपना अपना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया। कितना कितना, जो हमारा जो मिनट हैंड है वह इतना कर लिया और जो आवर हैंड है वह थर्टी टू पाई कंप्लीट कर लिया। अब दोनों क्या करते हैं, सम करते हैं, ठीक है। तो देखो तो हम लिख देते हैं तो sum of distance, sum of distance travelled by their tips, their tips in two days, कितना इक्वल, दोनों का डिस्टेंस को सम कर देंगे। तो आवर हैंड जो होता है वह कितना ट्रेवल किया है, वह किया है आपका थर्टी टू पाई, और जो मिनट हैंड है वह five seventy six pi distance travel किया, ठीक है।
अब दोनों का देखो, दोनों में पाई है, पाई कॉमन कर लेते हैं, देन 32 प्लस 576, तो पाई इंटू छः दो आठ सात तीन दस पाँच एक छः, सिक्स जीरो एट, ठीक है। तो पाई का वैल्यू ऑलरेडी आपको दिया है, कितना लेना है, three point one four into six zero eight. अब इसका मल्टीप्लाई करते हैं, six zero eight into three point one four, तो आपका आ जाता है one nine zero nine point one two centimetre. मतलब दोनों जो मिनट हैंड है, डैट मीन शॉर्ट हैंड है और लॉन्ग हैंड है, दोनों मिल के जो होता है दो दिन में आपका उन्नीस सौ नौ point one two centimetre distance travel करेंगे। ओके, तो प्लीज दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए अगर हेल्पफुल है तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही हमें मोटिवेट करता है। Okay, thank you friends.